महाकाल भुलोक में आप सभी को स्वागत है दोस्तों आप लोग जाना है कि छार खन में धूंद का कहर मचाय हुआ है किसान परसान है समझ में नहीं आ रहा है कि किस टाइप भी अब खेती बच पाएगी कि नहीं बच पाएगी ओला पड़ेगा क्या होगा यह देखे दूंद किस टाइप के दिख रहा है दमरास्ता तक नहीं दिख रहा अब जिस समय पानी होना था उसमय तो पानी अच्छा हुआ किसान खुश थे मगर अभी धूंद दो तीन दीनों से ऐसा कर रहा धार खन में कि तवाही मची हुई है देखिए कैसे धूंद है गारी आ रही है जो भी गारियां जा रही है लाइट जला कर आ रही है एक बाइक आ रहा लाइट जलाते हुए इसको कुछ रास्ता नहीं दीख रहा आपको खेतों के किनारे साइड ले चल रहा हुए दिखिए कैसा धूंद पड़ा हुआ है अब पड़ रहा भी चारों तरफ धूंद का कहर मचाय हुआ है नहीं मालूम किस टाइब की अब खेती होगी किसान अबढ़ाहत में है परसान में है एज दिखिए प्राकितिक जो अब तो नहीं होते हैं यह कितने सुंदर लगते हैं घर में हम इन्हें लगाएंगे तो नहीं लगेंगे प्राकितिक फूल की नजारा ही कुछ और है यह सब परसाथ में लगे हुए हैं परसाथ के पानी से अपने आ पे जम जाते हैं इसका बीजा में रखूंगा अब लिजा सुंदर अच्छा दीक रहा है यह फूल को मुझा मेलाया हूं बाहर से हजंब यह अप्राजीटा में पत्ते होते हैं मगर इस नमें बहुत अच्छी आप राजीता है अगर आप लोग कहां होगा तीच टाइप के अपराजीता है तो अच्छी बात है और किसी किसी म वाला है यह फूल खिलने वाला है है क्या है भाई कि हम को प्यार करने रहे हो कुछ है भाई कुछ हमको बनानों नहीं देते हो हां हां ठीक है ठीक है इसको नहवा धवा दिये हैं सुबरें इसके बर्तों उतर सब साफ हो गए है अब इसको थोड़ा देर में नास्ता पानी देंगे कोहरा तो छाय हुआ है ही थोड़ा सा नदी की ओर चलते हैं सुबर का समय है गाउं के अब लकडियां ले जाती हुए और यहां पर लकड़ी रखा हुआ है दुबारा आकर वे जाएंगे पिला पिला भूल भूला हुआ है इस वो तरोई या फिर जोनका उगर कहते हैं जो खाने में मज़ा बहुत आता है बर्बत्ति के साथ आलू के साथ बन जाता है तो हरा भाला चीज देखने से सुबह आंक की रोशनी अच्छी रहती है और यह दूंद आप देख रहे हैं दूंद ऐसा पल रहा है कि जो फसल हुई है वही फसल चौपट नहों जाए भवान है अई मालूं क्या करेंगे क्योंकि अभी तो सितंबर गड़ा तो सितंबर में लाश्ट लाश्ट में बर्सात के अभी लच्छं है वरा इसे दून्द पढ़ने से वर्सा का संकेत पताता है कि नहीं कि उसकती है वो भी सकती है दोस्तों इसको सत्पुतिया चेहिंगी कहते हैं कि इतना सुंदर दिख रहा है ज़िए भुधी मरवटी मना हुआ है यह देखे, यह सक्तुत्य धेंगी है, खाने का टेश्टी कुछ और है इसका, पर साती साख सब्जी लगाए हैं, देखिए इसमें भी बोधी, इसको कहते हैं परबत्ती, अभी फला है, अभी इस सब फलने के लिए पानी की अती आव सकता है, मगर पानी गिर नहीं रहा, अभी बोधी के फूल है, इधर भी बोधी बरबत्ती फला है, अब हम नदी के पास आगया है, कितना अच्छा दीख रहा, आवाज आप सुनिए, पानी की कल-कल-कल करकी अवाज, मन को मुह ले रही है, कास, मेरा घर भी इसी नदी किनारे होता, मैं भी मस्ती करता, अब चलते हैं, थोड़ा सा नदी, थोड़ा सा आगय में चोड़ा है, वहाँ पर नहाएंगे, मस्ती करेंगे, साथ हैं, मेरी छोटी सी बच्ची भी है, मस्ती करते हैं, सुबेरे का मस्ती तो अच्छा लगता भी है, हम लोग आगर जो बताया था कि नदी के आगे का भाग चोड़ा है, और हम लोग आगे हैं नदी में मस्ती करने, और धुंद तो पड़ा ही है, अब धुंद के साथ साथ क्या करें, सोड़ सा नहा लिया जाए, सुबा का समय है, अब मैं आपको बताया था ने कि मेरी को को बताया थे को बताया थे लुट रस्भी घरा राइंच। मैं आवाँ जाले तो पार राग कि मैं आपको अर्वाइं़ का लोगा कि ए भावाओंवा है अब सुभा की अस नान ध्यान हो चुका हम चलते हैं अपने घर साइड जा रहो जे किये इतना धुन परा हुआ घर भी नहीं दहंख से दीख दिख रहा, जारो तरफ धूंद का कहर मचाए हुए, मोसम तो ऐसा दिख रहा, कि क्या बताएजा, दो तिन दिनों से ऐसी गर्मी पड़ी है, कि गर्मी उफेल कर दिया है, धूंद ही धूंद, फिर हम आप लोगों से अगले व्लोक में मिलते हैं, जै हिन, जै भारत, जै जवान, जै किसान, भगवान धूंद से बचाए, जै महाकार,